हेलो फ्रेंट्स, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी कोई महिला या फिर कोई अन्यप पुरुश भी अपने फेस के उपर टच अप करते हैं या फिर मेकप को ट्राय करते हैं तो फेस पाउडर सबसे ज्यादा एहम होता है लेकिन आप ये बात भली भाती जानते हैं कि जब भी हम मार्केट से फेस पाउडर खरीद के लाते हैं तो ना ही तो उसकी क्वान्टिटी इतनी अच्छी होती है और ना ही उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी होती है हम ज्यादा पैसे खर्च कर दें तो भले ही हमें अच्छा face powder मिल जाए लेकिन कम पैसों के अंदर या फिर अपने budget के अंदर एक अच्छा face powder अच्छी quality और quantity के साथ मिलना थोड़ा साथ मुश्किल है इसलिए आज मैं आपके लिए लेकर आएं हूँ एक ऐसा तरीका जिससे आप घर बैठे ही अपने लिए face powder बना सकते हैं ये पूरे तरीके से हर्बल है घर पर बना हुआ है और इसका कोई भी side effect नहीं होता है आईए जानते हैं कि इसे हम कैसे बना सकते हैं घर पर face powder बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आप अपने skin tone का भी खयाल रखें जी हाँ हर किसी का skin tone अलग time का होता है और वैसे usually face powder केवल तीन से चार shades के अंदर ही available होता है light shade, medium shade और dark shade medium shade बनाने के लिए आपको जरूरत है तीन टेबल स्पून आला रोट पाउडर या फिर corn starch और देट चमच कोको पाउडर की और एक चौथाई चमच अच्छे तरीके से mix करिए उसके अंदर dark chini powder कुछ सुकंधित टेल की बूदे ये साली समगरी आपके लिए है और एक चौथाईस टेबल स्पून और corn starch powder की और कुछ सुगंधित टेल की बूदे अब इन्हें बनाने की विधी के बारे में बात करते हैं अपने shade के according और उनकी सामगरियों के according इन्हें अच्छे तरीके से mix कर लीजे सारी चीज़ों को mix करने के बाद इसे एक ऐसी डबी के अंदर रखिए जिसे आप जब उसके अंदर प्रेस करें तो वो एक compact की तरह दिखाई दीना चाहिए और इसे use करने के लिए आपको किसी मोटे brush या फिर वो brush जिसे आप blush लगाते हैं उसकी तुरत पड़ेगी इसे और ज्यादा अच्छा बनाने के लिए आप इसके अंदर विटिमिन E के तेल की मोटे डाल सकते हैं ऐसा करने से ही लंबे समय तक चलता है इसे एक टाइप टिपी के अंदर रखिए और ट्राय ज़रूर करिए हमें ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिट वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए